इस समय की बड़ी खबर आ रही है, क्या CHIRAGPASWAN की सदस्यता जा सकती है? क्या CHIRAGPASWAN को लाइन पर लाया जा रहा है? इस समय की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं। सोचिए, कई सारे मुद्दों पर CHIRAGPASWAN ने सरकार से सरकार को आंख दिखाई, खासकर एनडीए का हिस्सा है, पांच उनके सांसद हैं। इससे पहले भी उनकी चाचा ने उनकी पार्टी को तोड़ दिया था। इस बार फिर से CHIRAGPASWAN की सदस्यता खतरे में पड़ गई है और कहा जा रहा है थोड़ा सा भाजपा के गलत नीतियों के खिलाफ बोलने का परिणाम लगता है जल्द मिलने वाला है। क्या लगता है इतने आरोपों के बाद सांसदी बचेगी या जाएगी? कहा जा रहा है कि CHIRAGPASWAN गृह मंत्री से मुलाकात करने वाले हैं। CHIRAGPASWAN पर लगे हैं तीन बड़े आरोप। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये, ये अखबार में जन दैनिक भास्कर में। रेप केस में रेस्पोंडेंट नंबर दो दूसरे आरोपी होने के बाद भी CHIRAGPASWAN ने इस जानकारी को अपने चुनावी हलफनामा में नहीं दिया। हलफनामा में यह शो किया कि उनके ऊपर कोई केस दर्ज नहीं है। खगड़िया के शहरबन्नी में CHIRAGPASWAN का पैतृक घर है। चुनावी हलफनामा में उन्होंने सिर्फ पटना के एसके पुरी के घर की जानकारी दी, मगर शहरबन्नी की 80 एकड़ जमीन के बारे में नहीं बताया। झांसी की जिस बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी से जुड़े computer engineer institute of engineering and technology college से CHIRAGPASWAN 2005 में बीटेक की पढ़ाई करने की बात कही है, वो भी गलत है। तो सोचिए इस देश में दलित पिछड़ों के लिए कितना मुश्किल है अगर आप अपने समाज के साथ खड़े हैं। दरअसल हाल के दिनों में मैं वही बता रहा था, नरेंद्र मोदी की सरकार थोड़ी मुश्किल में है। चंद्रबाबू नायडू बहुत मंजे हुए नेता हैं। नरेंद्र मोदी जब मुख्यमंत्री नहीं थे तो वो मुख्यमंत्री बन चुके थे। उलटफेर की राजनीति में मास्टर हैं। उन्होंने अपने ससुर को एनटी रामाराव को बड़ा झटका दिया था और मुख्यमंत्री बने थे। बाद में 10 सालों तक जब हम लोग बड़े हो रहे थे तो आईटी के मामले में कहा जा रहा था कि कंप्यूटर को हैदराबाद शहर को आ, बनाने में चंद्रबाबू नायडू का बड़ा योगदान था, बड़ा जलवा था उनका, बड़ा क्रेडिट था। उसके बाद 10 साल तक, 10 साल तक कांग्रेस रही। उसके बाद वाईएसआर जगनमोहन रेड्डी आ गए। 15 साल का अज्ञातवास खटना पड़ा चंद्रबाबू नायडू को और अब उनको फिर से वापसी हुई है और वहां मुस्लिम वोट है। मैं बार बार कह रहा था कि जिस तरह से जगनमोहन रेड्डी और उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक बीजेपी से गलवैयां कह रहे थे, दलित पिछड़े किसान अल्पसंख्यक लगातार बीजेपी से नाराज हैं और ये बात सब जानते हैं। तो अब CHIRAGPASWAN को निपटाना इतना आसान नहीं होगा। वही NITISH KUMAR की पार्टी अभी सबसे ज्यादा भरोसेमंद है मोदी जी के लिए। लेकिन एनसीपी महाराष्ट्र में कुछ ठीक नहीं चल रहा है। शिवाजी महाराज की मूर्ति गिरने के बाद आज प्रधानमंत्री ने माफी मांगी है।
उन्होंने कहा कि मुझे माफ कर दीजिए, लेकिन सवाल है कि 3300 करोड़ के घोटाले को माफ की लायक है या इसकी जांच होनी चाहिए। वहीं सोचिए, एक तो शिंदे गुट के मंत्री ने कहा कि मुझे एनसीपी के नेताओं के साथ बैठक करने में उल्टी आती है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उतने मजबूत तो नहीं है। एनपीएस यूपीएस पर भी लगातार खटास है, विदेश नीति को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं और सबसे बड़ी बात है बेरोजगारी ने पीछा अभी नहीं छोड़ा है। और इन सब के बीच मायावती जी भी लगातार हमलावर हैं, अखिलेश यादव का भी उदय हो रहा है। तो बीजेपी के लिए मुश्किल जो है वो लगातार बढ़ रही है और अब खेल करना बड़ा मुश्किल होगा बीजेपी को किसी के साथ। कुछ ट्वीट्स मैं पढ़ के बताऊंगा कि हाल के दिनों में किस तरह से बीजेपी ने बड़ा यू टर्न लिया है और इससे साफ लगता है कि उतनी जो नरेंद्र मोदी जिसके लिए जाने जा रहे थे, एक बार याद है राजनाथ सिंह ने कहा था कि हमारी सरकार में इस्तीफे नहीं होते हैं। अब सोचिए जाति जनगणना पर यू टर्न मारने पर किस तरह से डांटा जा रहा है। मोदी माफी मांग रहे हैं, सोचिए क्या दिन आ गए हैं। मोदी माफी मांग रहे हैं, कंगना को डांट पड़ रही है, वक्फ बोर्ड बिल फंस गया है, हिंदू मुस्लिम करने को लेकर अब आरजेडी खिलाफ में है, सपा खिलाफ में है, तो वो तो विपक्षी दल है। NITISH KUMAR ने कहा कि वो वक्फ बोर्ड की जमीनों पर स्कूल बनाएंगे। NITISH KUMAR की पार्टी जेडीयू जो है वो मुस्लिम्स वोट नहीं खोना चाहती है, अगर उसको राजनीतिक रूप में सरवाइव करना है तो वो भी बड़ा एक फैक्टर है। letralentry पर ब्रेक लग गई है। सोचिए एससी एसटी ओबीसी के लोगों को जिस तरह से जागरूक हुए हैं, दिलीप मंडल को मीडिया एडवाइजर बनाना पड़ रहा है। ब्रॉडकास्ट बिल कहा जा रहा था यूट्यूब को रोक दिया जाएगा, वो ठंडे बस्ते में है। योगी जी ने 8 लाख का ऑफर निकाला है। पेंशन स्कीम में बदलाव हो रहा है, उससे भी कुछ ज्यादा फायदा होता हुआ नहीं दिख रहा है। तो ये बड़े यू टर्न है सरकार के, लेकिन उनके गठबंधन के लोग भी, अनुप्रिया पटेल पहले ही आंख दिखा रही हैं, वो कह रही हैं कि ओबीसी का आप, चूंकि अनुप्रिया पटेल 2 सीट तक आ गई हैं, 1 सीट रह गया है और वहां उनके लोग ओबीसी के लोग नाराज हैं 69,000 सीटों पर। बिहार में भी जो CHIRAGPASWAN अगर हट जाते हैं और CHIRAGPASWAN अगर आरजेडी के साथ जाते हैं तो बड़ी मुश्किल होगी, उसके बाद बचना बड़ी मुश्किल होगी। वहां पर अगर, अ, जनक चमार जैसे जो उनके मंत्री हैं, जैसे ओबीसी में उन्होंने, अ, खासकर, अ, अ, जो, अ, डिप्टी सीएम हैं उनको लाया, तो उससे पार्टी को मजबूती मिली। लेकिन दलित समाज अभी भी अगर CHIRAGPASWAN हट जाते हैं तो मुश्किल बढ़ेगी। ये एक बड़ा फैक्टर है, जीतन राम मांझी के आने से बड़ा फैक्टर हुआ है। तो बीजेपी को सोशल, अगर अब बीजेपी को आगे सरवाइव करना है तो एससी एसटी ओबीसी के संवैधानिक अधिकारों को देना पड़ेगा। और, और अगर आप दोनों काम एक साथ नहीं कर सकते हैं, एक तो जो, जो बीजेपी के में जो मनुवादी जातिवादी लोग बैठे हुए हैं, जितने ब्यूरोक्रेसी में जो लोग बैठे हुए हैं बीजेपी सरकार में, वो हर जगह गड़बड़ी कर रहे हैं, चाहे वो नौकरियों का वैकेंसी हो वहाँ गड़बड़ी कर रहे हैं, यूपीए, upsc में जिस तरह के मामले सामने आए वो गड़बड़ी कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने एससी एसटी पर जिस तरह से वर्गीकरण की बात कही है वो मुश्किल में है, ओबीसी का जिस तरह से लगातार मोह भंग हो रहा है ये बड़ा मसला है। और, और हरियाणा चुनाव के बाद तो लगभग दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि हरियाणा चुनाव में बीजेपी का ग्राफ बहुत ऊपर उठता हुआ नहीं दिख रहा है। तो बीजेपी के पास बचने का एक ही रास्ता है कि उनको दलित, पिछड़े, अल्पसंख्यक समाज को अपने साथ जोड़ना पड़ेगा। अल्पसंख्यक समाज अगर न भी जुड़े तो कम से कम एससी, एसटी और ओबीसी किसान जातियों को जुड़ना पड़ेगा। किसान आंदोलन से जाट उनसे नाराज हैं, महाराष्ट्र में शिवाजी की मूर्ति गिरने से मराठा नाराज हैं, गुजरात में पटेलों को उन्होंने भले साध लिया है, लेकिन अभी भी मैं कह रहा हूं हार्दिक पटेल जरूर अभी भी उन्होंने साथ जो जो हुआ है वो शांत रहने वाले नहीं हैं। तो एससी, एसटी, ओबीसी जिस तरह से दूर हुआ, तो ये सबसे बड़ा सवाल है। अगर इसी तरह से बीजेपी से, बीजेपी के 10 सालों के सरकार में कोई ऐसी पॉलिसी नहीं आई जो कांग्रेस के सरकार में नहीं थी। मैं फिर कह रहा हूं, कांग्रेस की सरकार ही इसलिए गई थी कि 3 ब्राह्मण नेताओं ने वर्चस्व स्थापित कर लिया था। आप सोचिए, याद कीजिए, वाजपेयी की सरकार जाती है क्योंकि वो एनपीएस लाए थे, न्यू पेंशन स्कीम, और उसके बाद सरकार से नाराजगी होती है और यूपीए 1 की मिलीजुली सरकार बनती है। उस समय लालू यादव, रामविलास पासवान, बेनी प्रसाद वर्मा जैसे लोग होते हैं, अर्जुन सिंह जैसे लोग होते हैं। ओबीसी मंडल कमीशन की दूसरी एक सिफारिश 92 में लागू हुई थी नौकरियों में, स्कूल कॉलेज में दूसरी बड़ी सिफारिश लागू करते हैं अर्जुन सिंह। उसके बाद यूपीए 2 में बम्पर वोट मिलता है, 200 के पार करती है कांग्रेस आंकड़ा। फिर मिलीजुली सरकार है, लेकिन उसमें से रामविलास पासवान आउट हैं, लालू यादव आउट हो जाते हैं, बेनी प्रसाद वर्मा आउट हो जाते हैं, अर्जुन सिंह आउट हो जाते हैं। और सरकार कौन चलाते हैं? प्रणब मुखर्जी, पी चिदम्बरम और, और आपको बता दें कपिल सिब्बल। कपिल सिब्बल वही है जिन्होंने सीयूटी लाया, नीट लाया, upsc के पैटर्न बदले और नरेंद्र मोदी ओबीसी कहकर खुद को लाए, रथ पर सवार होकर आए। लेकिन जब से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने हैं, media, judiciary, college, university, bureaucracy, business, इन तमाम जगहों पर एससी, एसटी, ओबीसी का रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा है, किसान जातियों का रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा है और ये एक कमजोर कड़ी है। तो हरियाणा चुनाव, उसके बाद महाराष्ट्र चुनाव है, झारखंड में हेमा उन्होंने अपने पाले में जरूर चंपई सोरेन को लाया है, लेकिन बड़ा फैक्टर ये है कि जो पॉलिसी लेवल पर, मैं फिर से कहूं, national dastak पर कार्रवाई कर सकते हैं आप, या आ, आ, बोलता हिंदुस्तान पर, लेकिन उससे सच्चाई नहीं छुपी। सच्चाई यही है कि दिलीप मंडल के जाने के बावजूद भी एससी, एसटी, ओबीसी के लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि कांग्रेस ने गलतियां की, हमने उनको सत्ता से बाहर किया।
आप भी वही गलती दोहरा रहे हैं, तो हम आपको क्यों कंटिन्यू करेंगे? तो बहुजन राजनीति भी मजबूत हुई है और S C S T O B C के लोग बहुत सजग हुए हैं, मजबूत हुए हैं। तो अगर chiragpaswan के साथ खेल होता है तो ये बीजेपी के लिए भी और बड़ा नुकसान है। और एक बात तो तय है कि बगैर ये सवाल है कि 10% सवर्ण समाज, आपने 10% सवर्ण समाज को 10% रिजर्वेशन दे दिया इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर, जो संवैधानिक है, उसके बाद भी आप S C S T O B C का रिजर्वेशन लागू नहीं करें, जितना एक तो कम है, 27% ओबीसी का है, वो भी हर जगह नहीं है। तो हिंदू मुस्लिम का जो ट्रेंड है, हिंदू मुस्लिम का जो की जो राजनीति है, धर्म की जो राजनीति है, वो तभी चलेगी जब पेट भरा हुआ। इसलिए आज मायावती जी ने कहा है कि भूखे पेट भजन नहीं होता है। इसका मतलब साफ है कि S C S T O B C के लोग लगातार उनसे निकल रहे हैं और नेताओं को भनक पहले लग जाती है और नेता भी नाराज हो रहे हैं। हरियाणा और महाराष्ट्र झारखंड चुनाव के बाद स्थिति लगभग साफ हो जाएगी। और अगर बीजेपी हरियाणा में, महाराष्ट्र में और झारखंड में कोई एक दो स्टेटों में अपनी वापसी नहीं करती है तो ये सरकार 5 साल तक चले, इसकी गारंटी शायद ही कोई ले। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।